18 जुलाई यानी कल Delhi में NDA की एक बड़ी बैठक होने वाली है। वैसे 18 जुलाई को तो एक और बड़ी बैठक बेंगलुरु में भी हो रही है, जहां विपक्षी एकता की मुहिम को नीतीश कुमार जो लेकर चले हैं, उसमें तमाम विपक्षी दल बेंगलुरु में कल यानी 18 जुलाई को मिलेंगे। अब कई लोग के दिमाग में ये सवाल आ रहा है कि क्या जो कांग्रेस की विपक्षी एकता है, जो नीतीश कुमार की विपक्षी एकता है, उसके काट में बीजेपी ने ऐसा कोई प्लान रचा है? तो नहीं। मामला ऐसा है कि 18 जुलाई वो तारीख है जब साल उन्नीस में, यानी 25 साल पहले NDA गठबंधन की स्थापना 18 जुलाई को ही हुई थी और उसके पहले अध्यक्ष जो है वो अटल बिहारी वाजपेयी बने थे और अभी मौजूदा NDA के अध्यक्ष अमित शाह हैं। अब इसे ही लेकर एक तरह से आप कह सकते हैं कि बीजेपी एक बड़ी बैठक आयोजित कर रही है। सेलिब्रेट करना है कि नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस जो है उसके 25 साल पूरे हो रहे हैं, यानी राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन NDA अपने 25 साल पूरे होने पर 18 जुलाई को अपना सिल्वर जुबली जो है वो मना रहा है। और इसके साथ ही भाजपा नई Delhi में गठबंधन के घटक दलों की एक बड़ी बैठक भी आयोजित हो रही है। इस बैठक में शामिल होने के लिए अब तक करीब 19 राजनीतिक दल, देश के कई राज्यों से 19 राजनीतिक दल जो हैं उनको न्योता जा चुका है, जिसमें बिहार की अगर बात कीजिए आप तो चिराग पासवान की पार्टी लोजपा रामविलास, पशुपति कुमार पारस की पार्टी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी, और सूत्र ये भी बता रहे हैं कि उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी राष्ट्रीय लोक जनता दल को न्योता जा चुका है। जीतन राम मांझी जो कि NDA के हिस्सा है उनको भी न्योता गया है, लेकिन मुकेश सहनी को छांट दिया गया है। इसके अलावा आपको बताएं कि जानकारी के अनुसार 18 जुलाई को भाजपा के, के तरफ से जिन दलों को बुलाया गया है उसमें कई दल शामिल हैं। अब हम आपको क्रमशः सभी दलों के नाम बता देते हैं कि किस राज्य से कौन-कौन दल हैं जो इस बैठक में शामिल हो सकते हैं, जिन्हें बजाबते न्योता यानी इनविटेशन जो है वो भेजा गया है। अब देखिए, सबसे पहले बिहार का तो हमने चर्चा कर दिया। इनके अलावा संजय निषाद की निर्बल इंडियन शोषित हमारा अपना दल निषाद, इनके अलावा निषाद पार्टी, अनुप्रिया पटेल का अपना दल, जननायक जनता पार्टी, हरियाणा जनसेना जो कि पवन कल्याण का है, उसके अलावा ए I am D के तमिलनाडु, उसके अलावा तमिल मनीला कांग्रेस, इसके साथ ही साथ इंडिया मक्कल कलवी मुनेत्र कड़गम। झारखंड की अगर बात कीजिए तो झारखंड से आजसू, एनसीपी कॉनराड संगमा, नागालैंड की एनडीपीपी, सिक्किम के एसकेएफ, जोरथंगा की मिजो नेशनल फ्रंट, असम गण परिषद, सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी जो कि ओम प्रकाश राजभर की है, शिवसेना यानी शिंदे ग्रुप और एनसीपी यानी अजीत पवार का जो ग्रुप है उन्हें न्योता भेज दिया गया है। तो ये कुल दल हैं जिनको बीजेपी की तरफ से जेपी नड्डा ने पत्र भेजा है। बिहार से चार पार्टियां हैं, चिराग पासवान, पशुपति कुमार पारस, जीतन राम मांझी और उपेंद्र कुशवाहा। इनके अलावा पंद्रह दल और हैं जिनको न्योता गया है। खबर यह भी है कि पंजाब के अकाली दल को भी बीजेपी ने इस बैठक में शामिल होने के लिए न्योता जो है वो भेज दिया है। अब देखिए, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी NDA का गठन आज से 25 साल पहले किया गया था और उस समय इसकी अगुवाई जो है वो अटल बिहारी वाजपेयी कर रहे थे, लिहाजा पहला अध्यक्ष उन्हें ही बनाया गया था। यह पूरा प्रकरण साल उन्नीस में हुआ था और इससे पहले देश में अटल जी की सरकार थी, लेकिन इनकी सरकार चल नहीं पाई थी और देश मध्यावधि चुनाव के मुहाने पर आ खड़ा हुआ। ऐसे में 16 फरवरी से 28 फरवरी उन्नीस के बीच तीन चरणों में चुनाव संपन्न हुए और किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला। इसी दौरान NDA का गठन हुआ था और इसके बाद इसका स्वरूप बदलता गया और अध्यक्ष भी बदलते गए। कभी NDA में करीब 41 पार्टियां हुआ करती थी, जिसमें ममता बनर्जी की टीएमसी थी, आ, इसके अलावा आपको जनता दल यूनाइटेड, नीतीश कुमार लंबे समय तक NDA गठबंधन में रहे। तो कुल मिला जुलाकर मौजूदा समय में करीब सैंतीस पार्टियां थीं जिनको न्योता बीजेपी भेज सकती थी, लेकिन मात्र 19 दलों को ही न्योता भेजा गया। बिहार से मुकेश सहनी को NDA से अभी तक तो न्योता नहीं गया है और कल अब बैठक है। तो दूसरी तरफ बेंगलोर में एक बड़ी बैठक आयोजित की गई है जिसमें देश के 20 दलों के शामिल होने की खबरें हैं। नीतीश कुमार, आरजेडी, सपा, तो ऐसी कई पार्टियां हैं जो कल बेंगलोर में सम्मिलित होंगे। लेकिन बड़ी खबर Delhi से है कि एक तरफ विपक्षी एकता हो रही है तो एक तरफ NDA भी अपने 19 दलों के साथ Delhi में बैठक करने जा रही है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।